घर के मंदिर में रखी ये चीजें व्यक्ति को कंगाल बना देती है, सदैव बनी रहती है पैसों की तंगी, मेहनत करने के बावजूद भी नहीं मिलती है किसी काम में सफलता। जिंदगी में सुख शांति समृद्धि चाहते हैं तो इन्हें आज ही अपने पूजा रूम से हटा दें। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार पूजा घर भवन का सबसे मुख्य स्थान होता है। इसी स्थान से हमें सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है। पूजा घर में मंदिर को, जिसमें आप भगवान को स्थापित करते हैं, कभी भी अस्वच्छ नहीं रखना चाहिए। साथ ही हमें भी पूरी तरह से स्वच्छ होकर ही पूजा घर में जाना चाहिए। चप्पल जूते पहनकर या गंदे पैरों से पूजा घर में नहीं जाना चाहिए। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारे पूजा घर का दरवाजा कभी भी दक्षिण दिशा में खुलने वाला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। दक्षिण दिशा मृत्यु के देवता यमराज की दिशा मानी जाती है। इस दिशा में भगवान के लिए लगाए गए दिए की ज्योत भी नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार से देवी देवताओं के मुख भी दक्षिण दिशा में कदापि नहीं होने चाहिए। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि देवी देवताओं के मुख एक दूसरे के आमने सामने ना हो। तीसरी बात है, पूजा घर में कभी भी खड़े हुए और नाचते हुए गणपति की मूर्ति ना रखे। तांडव करते हुए भगवान शिव की मूर्ति अथवा तस्वीर ना हो। हनुमान जी की तथा माता की रौद्र रूप में फोटो या मूर्ति कभी भी नहीं लगानी चाहिए। किसी भी भगवान की हमेशा ही शांत और बैठी हुई अवस्था में अर्थात विराजमान अवस्था में ही मूर्ति होनी चाहिए। पूजा घर में किसी भी देवता की खंडित मूर्ति कभी नहीं रखनी चाहिए। चौथी बात है, पूजा घर में भूल कर भी किसी जीवित या मृत व्यक्ति की तस्वीर देवताओं के साथ नहीं लगाएं। यह बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता है। कई लोग साधु संतों की तस्वीरें अथवा मूर्ति पूजा घर में भगवान के पास रख देते हैं। वास्तुशास्त्र में ऐसा करना शुभ माना नहीं गया है। घर के मंदिर में पूजा के लिए मूर्तियां रखी जाए या तस्वीरें किसी भी देवता की एक से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही उन तस्वीरों या मूर्तियों की ऊंचाई चार या पाँच इंच से अधिक नहीं होनी चाहिए। जहां तक घर के मंदिर में शिवलिंग रखने का प्रश्न है तो घर के मंदिर में दो इंच से बड़ा शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। यदि आपको अपने घर के मंदिर में बजरंगबली हनुमान जी की मूर्ति रखनी है तो बाजार से खरीदकर ऐसी मूर्ति लाइए जो बैठी हुई अवस्था में आशीर्वाद देती हुई हो। घर के मंदिर में रखी जाने वाली देवी देवताओं की मूर्तियां या तस्वीरों के मुख प्रसन्नचित्त होने चाहिए। मंदिर में रखी गई मूर्तियों की बीच में कुछ दूरी अवश्य ही होनी चाहिए। घर के मंदिर में माता काली, भैरव जी और शनि देव जी की मूर्ति रखना वर्जित है। पांचवी बात है, हमारे प्राचीन हिंदू शास्त्रों में पांच देवों की प्रतिमा पूजा बताई गई है। इसीलिए प्रत्येक घर के मंदिर में इन पांच देवताओं की मूर्ति अथवा तस्वीर अवश्य ही होनी चाहिए। मंदिर में सूर्य देव की तस्वीर अवश्य लगाएं। गणेश जी, भगवान विष्णु, मां पार्वती और भगवान शिव, इन पांच देवताओं की पूजा घर में अवश्य होनी चाहिए, तभी वह पूजा घर संपूर्ण होता है। शास्त्रों में यह भी वर्णित है कि पूजा घर में देवी देवताओं की प्रतिमाएं हमारे अंगूठे से बड़ी नहीं होनी चाहिए।
यदि इससे बड़ी मूर्तियां हम रखते हैं तो उनकी प्राण प्रतिष्ठा करानी चाहिए और उनकी विशेष पूजा के नियमों का पालन करना चाहिए। ध्यान रहे, पूजा घर में भूल से भी किसी भी देवी देवता की खोखली मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। मूर्ति मिट्टी की हो अथवा धातु की, वह कभी खोखली ना हो। ऐसी मूर्तियां जल्दी खंडित हो जाती है। मंदिर में चित्र लगाते समय ध्यान में रहे कि देवी देवताओं के चित्र फटे हुए अथवा धुंधले ना हो। छठी बात है, घर में देवी देवताओं की उग्र प्रतिमाएं अथवा चित्र भी ना लगाएं। भगवान का जो रूप आपको प्रिय हो वही रूप आपके सामने होना चाहिए। सातवीं बात है, प्राचीन काल से जो चलन है उसके अनुसार लकड़ी, पत्थर, सोने, चांदी या पीतल जैसी धातुओं की मूर्तियां ही घर में रखनी चाहिए। घर के मंदिर में भूल से भी प्लास्टिक की अथवा प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियां ना रखे। वास्तुशास्त्र में ऐसी मूर्तियों की पूजा करना अशुभ माना गया है। जहाँ तक हो सके घर का मंदिर आपके उठने बैठने की जगह से ऊंचा होना चाहिए, क्योंकि सभी देवी देवता का स्थान हम सबसे ऊंचा है। यदि घर में पूजा के स्थान के लिए एक अलग ही कमरा दिया जाए तो सर्वोत्तम होगा। कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि लोग लापरवाही में पूजा स्थान पर वस्तुओं को बिखरा कर रखते हैं। ये वस्तुएं हमारी पूजा में बाधा निर्माण करती है, जिससे हमारा ध्यान भटकने लगता है। इसीलिए पूजा घर में सामग्री को सदैव ही व्यवस्थित रखना चाहिए। घर के मंदिर में पूजा करने के बाद जली माचिस की तीली, मुरझाया हुआ फूल, जली हुई काली बाती आदि को हटा देना चाहिए। अपने पूजा स्थल को साफ सुथरा रखना चाहिए। घर के मंदिर में बिखरी और जली हुई माचिस की तीली नहीं होनी चाहिए। यदि दीपक जलाने के लिए आपने पूजा घर में माचिस रखनी ही है तो उसे किसी कागज या कपड़े में छिपाकर रखना चाहिए, उसे सामने नहीं रखना चाहिए। दीपक जलाने के बाद बुझी हुई माचिस की तीली को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, बल्कि उसे डस्टबिन में डाल देना चाहिए। ध्यान रहे, पूजा घर में लाइटर आदि चीजों का प्रयोग दीपक जलाने के लिए भूल से भी ना करें।